चाइबासा से लगभग 30 किलो मीटर दूर, जीक पानी ब्लॉक में स्थित, छोटी बड़ी पहाडों से गिरते ज़र्नों के साथ, आस्था को खुद में समीटे हुए यक पर्यटन स्थल, हाकुयम हाकुयम, जहां प्रकृती और आस्था का सुन्दर मिलाब देखने को मिलता है, जिसके एक तरफ महादेव, शिवलिक की रूप में हाकुयम मंदिर में विराजमान है, तो वहीं दूसरी तरफ मंदिर के बगल में छोटे बड़ी चट्टानों से गिरता स्वीत जर्ना भी दीग-दिगन तक फैली हुई है, फलस्वरूप इस मंदिर में सालों भर भक्त अपनी मनोकामनाओं के साथ-साथ अपने नए वाहनों की पूझा करवाने के लिए दूर-दूर से आते रहते हैं, वहीं मंदिर के दूसरी ओर पर्यटकों को उचे-उचे हरे-भरे पहाड़ ग्रामिनों के अनुसार हाकुयम का अर्थ मचली का दिल होता है, अगर इस जरने को उपर से देखा जाए, तो अपने नाम को सार्थक करता या मचली का दिल ही प्रतीत होगा यहां के ग्रामिन अक्सर इस जरने में मचलीया पकड़ते हुए दिखेंगे, जो इनके जीवकों पार्चन का साधन भी है प्राकृतिक सौंतर्य को खुद में समीटे इस परिटन स्थल तक पहुचने के लिए, चाइबासा हार्ट कमरिया मोख्य मार्ग है इसके अलावा यहां पहुचने के लिए रेल मार्ग की सुविधा भी उबलत है आस्था और प्रकृति का बेजोर संगम यहां देखने को मिलता है एक प्रकृतिक वाता बरन में भगवान स्थीब का आराधना करते हुए यहां दर्शक पाये जाते हैं और अभी तो सावन का समय चल रहा है और विगत अनिश समय में भी प्रकृति प्रेमी यहां आते हैं और इस मरोरम छटा का लाव लेते हैं प्रकृति और आस्था के इस मन मोहक संगम पे आईए और खुद्रत के हसीन वादियों में पसी शांती का आनंद लिजिए